Welcome to my channel और आज कुछ एक्सपेरिमेंट करने वाली हूँ मैं और वो होने वाला है parle-G biscuit के साथ। तो मैंने लिया है बीस रुपये वाला parle-G जो है 200 ग्राम, लेकिन 50 परसेंट इसमें एक्स्ट्रा है ना तो ये 250 ग्राम्स हो गया। और मैं बनाने वाली हूँ आज केक parle-G biscuit का से केक। तो बाकी चीज़ें क्या ली हैं वो भी चलिए बता देती हूँ। मैंने ली है बूरा शुगर 50 ग्राम, दूध लिया है 250 ml और बाकी लिए हैं Baking powder और Baking Soda, क्योंकि मैं दोनों को ही थोड़ा थोड़ा डालने वाली हूँ, इसीलिए मैंने दोनों ले रखे हैं। और आज मैंने कहा कि एक्सपेरिमेंट होने वाला है यहाँ बिल्कुल, क्योंकि जो बिस्किट है ना उनको मैं मिक्सी या आ, मतलब किसी भी तरीके से उसका powder नहीं बनाने वाली हूँ। तो मैंने क्या किया है वो देखिए, चलिए बताती हूँ आपको। तो मैंने बोल में सारे बिस्किट डाल दिए हैं, उनके छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं और अब इस पर मैं दूध डालने वाली हूँ। बहुत पूरा दूध नहीं डालना है मैंने, बस उतना ताकि जितने भी बिस्किट के जो पीसेस हैं ना वो उनमें हल्का हल्का सा दूध लग जाए, मतलब सोख हो जाए दूध में। बिल्कुल पूरे तरीके से तो नहीं, बिल्कुल थोड़े थोड़े से, क्योंकि बिस्किट को पूरा भिगाने की ज़रूरत है भी नहीं, ये तो हल्का सा मॉइस्चर आने से ही सॉफ्ट हो जाते हैं। तो देखिए, और ये मुझे तो लग रहा है कि कुछ ज़रूरत और दूध की है तो थोड़ा सा दूध और डालेंगे। और इस तरीके से मतलब बिस्किट को हम कम से कम पाँच से छः मिनट तक इसी तरीके से दूध में हल्के से, मतलब कम दूध में भिगो कर रख देंगे ढक्कन लगाकर। और ये देखिए, मतलब बिस्किट अपने आप सॉफ्ट होंगे, तब तक हम कुछ और काम कर लेते हैं, मतलब केक का ही काम कर लेते हैं। और हम इसे ढक्कन लगा के रख रहे हैं, तब तक हम बर्तन तैयार कर लेते हैं। और ये काफ़ी मोटा बर्तन है, मतलब मोटे बेस वाला, ताकि अगर इसमें केक रखें तो वो जले ना। और हम इसे कहते हैं कान वाला पतीला, क्योंकि इसके दो <laughs> कान है ना, तो इसका नाम ही हमने कान वाला पतीला रख दिया है। और इसमें डालने वाली हूँ मैं सॉल्ट। तो ये कोई ब्लैक सॉल्ट, पिंक सॉल्ट, मतलब वो कुछ भी नहीं है, सिंपल सादा नमक है जो होता है। लेकिन कई बार हम केक बनाते हैं ना कुछ भी, तो उसे इसी तरीके से यूज़ करते हैं, फिर इसे वापस रख देते हैं। और आज मैं फिर से वही वाला सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ। तो हम इस तरीके से इस मोटे बेस वाले बर्तन में सॉल्ट डाल देंगे और फिर इसे ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए सिम आंच पर रख देंगे, ताकि ये प्री हीट हो जाए। जैसे हम अवन के साथ करते हैं ना, प्री हीट होने के लिए रखते हैं, सेम वही तरीका है कि हम पतीले को प्री हीट होने के लिए रखेंगे। और देखिए हमारा जो हमने बिस्किट रखे थे ना दूध में भिगोकर, उनके हाल क्या हो गए हैं। थोड़ा सा इसे हम विस्कर से चला लेते हैं, मतलब थोड़ा देख लेंगे क्या हाल है। और क्या हाल देखने तो बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, क्योंकि आप जानते हो जब हम चाय पीते हैं अगर बिस्किट उसमें चला जाए तो बिस्किट की क्या हालत होती है, सेम वही इसका हाल है। अब इसमें डालेंगे हम चीनी।
मतलब जो बुरा शुगर लिया हमने वो इसमें डाल देंगे और फिर से इसे कुछ चार से पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा के रख देंगे। वो इसलिए क्योंकि जो चीनी है ना वो मेल्ट होगी तो भी थोड़ा बहुत ये पेस्ट पर फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि थोड़ी अगर चीनी मेल्ट होगी तो और जो थोड़ा था दूध बचा था वो भी डाल दिया है। और उससे हमारा जो बैटर है वो हो सकता है थोड़ा या गाढ़ा हो जाए या पतला हो जाए मतलब थोड़ा सा फ़र्क तो पड़ता ही है बैटर पर। इसलिए अब हम इस बैटर को भी कम से कम पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा कर रख देंगे और फिर ये काम अब देखेंगे कि क्या हाल है हमारे बैटर के। तो देखिए बैटर एकदम सॉफ्ट हो चुका है और अब मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स कट करके रखे हैं मतलब ज़्यादा नहीं, काजू और बादाम, और मैं उसको ऐड करने वाली हूँ। ये ऑप्शनल है मतलब डालने हैं तो डालिए, नहीं डालने हैं तो ना भी डालिए। और मतलब मैंने सोचा कि चलिए डाल ही लेते हैं और देखिए कितना अच्छा बैटर बना है। लेकिन अभी मैंने इसमें जो Baking Soda और Baking Powder नहीं डाला है वो एंड में डालना है। और उससे पहले हम एक और काम निपटा लेते हैं, मतलब जिस बर्तन में हमें cake banana है उसकी डस्टिंग भी तो करनी होगी। तो मैं किसी केक टिन में नहीं बना रही हूँ, मैंने लिए हैं दो गिलास, मतलब मैं दो गिलास में cake बनाने वाली हूँ और इसके लिए मुझे ज़रूरत पड़ेगी मैदे की और ऑयल की। और वो इसलिए क्योंकि इसकी डस्टिंग में काम आएगा ना, तो हमें जो गिलास हैं उसको अंदर से पूरे तरीके से ऑयल कर लेना है और जितना ऑयल इसमें एक्स्ट्रा होता है उसे इसी वाली ऑयल की कटोरी में निकाल लेंगे हम एक्स्ट्रा ऑयल। और इसी तरीके से हम दूसरे वाले गिलास को भी कर लेंगे ऑयल, मतलब ऑयलिंग करनी है इसके अंदर अच्छे तरीके से, बेस पर भी, इधर उधर भी, हर जगह। और जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो कटोरी में निकाल लेना है और फिर इसमें लगा देना है मैदा। मतलब मैदा लगाने से जितना भी हाँ, मतलब ऑयल था ना उस पर मैदा चिपक जाएगा। इस तरीके से मैंने दोनों गिलासों की डस्टिंग कर ली है। और अब बारी आती है जो हमारा बैटर था ना उसमें, मतलब गिलास तो अच्छे दिख ही रहे हैं, अब आती है बारी हमारी जो Baking Soda और Baking Powder था उसके डालने की। तो मैंने half teaspoon Baking Soda डाला है और half teaspoon Baking Powder डाला है। और इसे बाद में इसलिए डाला है क्योंकि ये तो फुलाने का काम करेगा ना, अगर इसे पहले डाल देते तो प्रोसेस पकने से पहले ही फूल जाता ये, इसीलिए इसे इसे सबसे एंड में डाला है। सेम वैसे जैसे इनो पाउच डालते हैं ना एंड में। और अब इसे बहुत पाँच मिनट के लिए नहीं रखना है, सिर्फ कम से कम पंद्रह से बीस सेकंड तक इसे चलाना है ताकि सोडा, जो Baking Soda Baking Powder इसमें अच्छे से मिल जाए बैटर में, पूरे के पूरे बैटर में मिल जाए। और अब इसे हम पोर कर लेंगे जिसमें हमने डस्टिंग की है उन गिलास में, दोनों गिलास में पोर कर लेंगे। और देखिए आप, अच्छा बैटर बन चुका है, मतलब जो भी ड्राई फ्रूट्स थे वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं।
और इसी तरीके से गिलास भर लिया है और इसी तरीके से हमने दूसरा गिलास भी भर ले, भर लेना है। और वो जो हमने बर्तन रखा था ना कि दस मिनट के लिए इसको हाँ, सीम आँच पर ढक्कन लगा के रखना है जिसमें हमने सॉल्ट डाला है उसी वाले बर्तन में हमने इन्हीं दो गिलासों को रख देना है। उन्हीं जो सॉल्ट डाला है ना सॉल्ट के ऊपर रखना है इसे। कोई स्टैंड वगैरह नहीं रखा है मैंने या कोई पहले एक बार मैंने cake banaya था उसमें कटोरी रखी थी सॉल्ट के ऊपर तो वैसे कटोरी स्टैंड कुछ भी नहीं रखना है। मतलब डायरेक्ट जो सॉल्ट है ना उसके ऊपर इन दोनों गिलास को रख देना है। ये वाला देखिए आप, ये पहले से ही दस मिनट से मैंने सिम आंच पर प्रीहीट होने के लिए रखा है और अब इसे सिम आंच पर पकाना है। कम से कम आपको तीस मिनट तक तो रखना ही है। ढक्कन लगाकर सिम आंच पर गैस पर तीस मिनट के लिए इसे रख देना है। और cake तैयार होने के बाद रिव्यू भी मुझे ही देना है कि मैंने जो cake banaya वो उसमें क्या क्या खामियां थी। तो ये cake जा चुके हैं, अब इसे ढक्कन लगाकर सिम आंच पर पकने के लिए रख देना है। तो आधे घंटे के बाद cake की क्या हालत होगी देखिए, cake मैंने पलट लिया है गिलासी, और ये जो वाइट वाइट सा है ना वो वही डस्टिंग वाला मैदा है। थोड़ा सा मतलब मैंने अच्छे से शायद नहीं निकाल पाई मैं गिलास से। और अब रिव्यू यही है कि जो cake है वो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था, मतलब किसी को पता नहीं चल पाएगा कि parle-G biscuit का cake था और बहुत टेस्टी बना था। लेकिन एक बात कहनी है कि जो बैटर था ना वो शायद तीन गिलास में अगर मैं डालती तो ज़्यादा अच्छा होता। अगर तीन गिलास में आधा आधा डालती तो ठीक था, क्योंकि वो जो बैटर मैंने बहुत ज़्यादा डाला था और वो जब पकने के बाद फूला तो वो बहुत ज़्यादा ऊपर हो गया था। जिस तरीके से आपको आठ पीसेस दिख रहे हैं ना, तो शायद वो बारह पीसेस बन सकते थे, बहुत ज़्यादा हो गया तो मैंने उसे निकाल लिया था। और इस तरीके से cake तैयार है, बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बना है और पीसेस काफ़ी मोटे मोटे काटे हैं मैंने, फिर भी आठ पीस हैं ये। और बाकी जो बचे थे, जो एक्स्ट्रा हो गया था वो मैंने उसको खुद से ही खा लिया था, क्योंकि वो ठीक नहीं लग रहा था ना, इतना ज़्यादा हो गया। तो बस यही रिव्यू है कि अगर इस तरीके से आप बनाएं तो आप तीन गिलासों में बैटर डालें तो देखिए तैयार है। और ये था मेरा आज का वीडियो। आपको अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना ख्याल रखें। Thanks for watching.